नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour. आपसे बता दें मेरे साथ sdmrahulsinha सर हैं और सर से जानेंगे जो जो भी bpsc tre का आवेदन कर चुके हैं, सब कुछ आपको मालूम हो चुका है। एक एक बिंदु पर सर से चर्चा करेंगे। जिनका थर्ड अटेम्प्ट है, क्या अटेम्प्ट दें या ना दें, जिनका आयु छूट चुका है वो क्या करेंगे, भविष्य में क्या हो सकता है उस पर भी चर्चा करेंगे। और एक सबसे बड़ा समस्या चल रहा है कि कहां पे ज्यादा भीड़ होगा, कहां पे कम होगा, इस पर भी बातचीत करेंगे। बहुत लोग ये कह रहे हैं कि मेरे सब्जेक्ट में बहुत अधिक कंपटीशन है, इन सारे चीज को लेकर सर आपका स्वागत है Exam Tour.
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर पहला प्रश्न ये है एग्जाम से रिलेटेड, बहुत लोग के मन में ये आ रहा है, चूंकि रविभूषण सर के द्वारा बोला गया है कि कुछ उलटफेर हो सकता है, बच्चे ये सोच रहे हैं क्या एक माह का समय मिल जाएगा, क्या दो माह का समय मिल जाएगा, क्या हो सकता है सर?
नहीं, जब तक आधिकारिक सूचना नहीं आती है तब तक मान के चलिए एग्जाम उसी दिन हो रहा है और बढ़ेगा भी एग्जाम तो दो से तीन दिन बढ़ेगा, तो इसलिए आराम में नहीं चले जाइए कि एग्जाम बहुत लंबा खींचेगा, क्योंकि इतनी बड़ी वैकेंसी हो सकता है कि टीआरई फोर में आए लेकिन टीआरई फोर के बाद नहीं आए, क्योंकि एक सैचुरेशन आ जा रहा है।
जी। हम्म। हाँ, यही जी। हम्म। हम्म।
बिहार राज्य तो उतना ही बड़ा है, स्कूल तो उतना ही है, तो एक सैचुरेशन आ रहा है।
हम्म।
टीआरई फाइव बहुत बड़ी वैकेंसी नहीं होने वाली, इसलिए टीआरई थ्री टीआरई फोर में ही आपको निकलना है, सफल होना है तो होना है।
हम्म। हम्म। सर अटेम्प्ट को लेकर जिनका थर्ड अटेम्प्ट है उनको लग रहा है कि बाप रे बाप इसके बाद मेरा जीवन समाप्त हो जाएगा, क्या करें इस अटेम्प्ट को बचा लें, तो भी कभी-कभी किसी को सब्र नहीं हो रहा है कि बचा लेंगे तो आगे क्या करेंगे, पता ना उसमें कहीं और कंपटीशन बढ़ जाए। अटेम्प्ट ले लेना चाहिए या रोक देना चाहिए, क्या करना चाहिए?
इसको एक मैं एक लाइन कह कहूंगा कहूंगा कि जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, मेरे हौसलों का इम्तिहान अभी बाकी है, अभी तो नापी है मैंने मुट्ठी भर जमीन, अभी तो पूरा आसमान बाकी है।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो टीआरई थ्री से अगर आप डर रहे हैं तो क्या करेंगे अटेम्प्ट बचा के?
जी।
इतनी बड़ी वैकेंसी नहीं आएगी। मान लीजिए अभी एक सीट पे दो से ढाई बच्चे हैं, पूरी अगर जोड़ लें जितना फॉर्म भराया है, टीआरई फोर में आपको नए जो अपेयरिंग वाले बच्चे हैं वो भी आ जाएंगे, कंपटीशन और बढ़ जाएगा, तो बहुत कुछ परिस्थिति नहीं सुधरने वाली है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और उसमें ऐसा नहीं है कि वो दस साल के बाद एग्जाम हो रहा है, वो अगस्त में होने वाला है।
जी। जी।
तो अगर आपकी तैयारी अभी नहीं है तो उस वक्त भी नहीं होगी।
जी।
और टीआरई फाइव से वैकेंसी जो लग रहा है, क्योंकि कोई सूचना नहीं है इसकी, लेकिन कॉमन सेंस से मैं बता रहा हूँ कि टीआरई फाइव से बड़ी वैकेंसी नहीं आएगी, छोटी वैकेंसी आएगी, पांच दस हजार वाली वैकेंसी आएगी।
जी। जी।
तो आपको तैयारी अगर है, फिफ्टी परसेंट भी तैयारी है तो आप जाइए, क्योंकि कभी भी किसी आदमी को सैचुरेशन फील नहीं होता। मैं अक्सर अपनी कहानी सुनाता हूँ,
हम्म। रिजल्ट आ जाता है फिर भी लगता है मेरा होगा कि नहीं होगा,
नहीं होगा। मुझे भी लग रहा था जब मैं bpsc का एक पीटी देने आ रहा था तो मैं ऑलमोस्ट दिमाग बना चुका था कि मैं अगला वाला bpsc दूंगा, मेरी तैयारी अच्छी नहीं है, क्योंकि मुझे बैंगलोर से आना था और बहुत ज्यादा टिकट का खर्चा लग रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने ऑलमोस्ट दिमाग बना लिया था कि अभी तैयारी अच्छी नहीं है, अगली बार दूंगा।
हम्म।
और फिर हुआ कि नहीं, सबने घर में बोला कि नहीं जितनी तैयारी है जाओ देख के आओ। मैं उतनी तैयारी पे देने आया और फाइनल सिलेक्शन हुआ, एसडीएम का पद मिला।
तो आपको कभी नहीं लगेगा, जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन लगेगा अरे बाप रे मेरी तैयारी बहुत अच्छी थी, फिर आप सक्सेस स्टोरी सुनाएंगे अपनी, लेकिन एग्जाम रिजल्ट के पहले तक आपको लगेगा कि तैयारी मेरी उतनी अच्छी नहीं थी।
सर तीन अटेम्प्ट है, नियोजित को पांच अटेम्प्ट मिला, विद्यार्थी हजम नहीं कर रहे हैं, बोल रहे हैं कब मेरा अटेम्प्ट बढ़ जाए, क्या उम्मीद करे विद्यार्थी?
देखिए ये सब नीतिगत मामला है सरकार के स्तर पर, इसलिए ज्यादा उस पर दिमाग नहीं लगाइए। जो अभी जो अभी मिला है उसी को मान के चलिए।
उम्मीद कर लेना चाहिए।
सरकार डिसीजन कल लेगी तो पांच अटेम्प्ट हो जाएगा, नहीं लेगी तो तीन अटेम्प्ट होगा, लेकिन अभी सच्चाई है तीन अटेम्प्ट है, तीन अटेम्प्ट में ही निकालना है आपको, और तीन अटेम्प्ट सफिशियंट है मुझे लगता है।
जी। जी सर, अभी जिस तरीका से वन टू फाइव में देखा जाए, सिक्स टू एट में देखा जाए, सबसे ज्यादा सिक्स टू एट में दस विद्यार्थी एक सीट पर, वन टू फाइव में सात आठ विद्यार्थी, नाइन टेंथ में नौ विद्यार्थी, इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो दो विद्यार्थी हो जा रहे हैं। कोई कोई सब्जेक्ट ऐसा है जहां पे बहुत अधिक कंपटीशन है। जिस तरीका से सर मैं डाटा निकाला हूं, एक एक सब्जेक्ट की बात की जाए तो अच्छा खासा कोई सब्जेक्ट में तो ऐसा लग रहा है कि यदि बच्चे अच्छा से तैयारी कर ले, क्वालिफाई कर जाए, वहां हो जाएगा। लेकिन कुछ सब्जेक्ट ऐसा है जिसको डाटा बता दिया जाए तो बच्चे थोड़ा सा हतोत्साहित हो जाएंगे। सब डाटा मेरे पास है, लेकिन उस पर हम चर्चा सर नहीं करेंगे, डाटा आप समय भी कम है। सर इस समय में आयु वाले भी बहुत परेशान है, जिनका पिछला बार दस साल का छूट मिला, उससे पहले दस साल का छूट मिला, इसमें नहीं मिला। सर उन लोगों का तो अब कुछ नहीं होने वाला।
नहीं, अभी तो जब तक जो नीतिगत मामला है उसमें सरकार ही निर्णय लेगी, लेकिन जिनका अटेम्प्ट है वो लोग जी जान लगाएं, क्योंकि फिर जीवन में पछतावा जब मिलता है तो फिर उसके बाद लगता है काश कर लिए होते।
जी। हम्म। जी।
अभी भी समय है, दिन रात एक करके पढ़ाई कीजिए, जरूर आपको सफलता मिलेगी।
हम्म। सर क्या करना चाहिए बचे हुए समय में? एक सप्ताह ही मान लेते हैं, दस दिन ही मान लेते हैं, किसी का एग्जाम पहले होगा, किसी का बाद में होगा, अब क्या करना चाहिए? क्या महामैराथन बाईस घंटा का कर लेंगे तो रिजल्ट हो जाएगा? क्या छब्बीस घंटा का महामैराथन हिंदी कर लेंगे तो मेरा कंप्लीट हो जाएगा? महामैराथन से बचना चाहिए या केवल वही करके चल जाना चाहिए या रिवीजन करना
देखिए, महामैराथन 24 घंटे 22 घंटे करने से बहुत फायदा नहीं होगा, क्योंकि आप कितना एब्जॉर्ब कर रहे हैं वो मैटर करता है।
चाहिए?
जो आपका अभी तक संपत्ति आपने अर्जी है पढ़ाई लिखाई के मामले में, उसी को फिर से रिवाइज कीजिए, उसको स्ट्रॉन्ग कीजिए।
जी। जी।
एक वो कहानी बचपन में सुनी थी ना कि तुम जितनी जमीन नाप के लौट आओगे उतनी तुम्हारी हो जाएगी। एक आदमी एक तरफ से ही चलता चला गया, लौटा ही नहीं और उधर मर गया। तो वही वाली कंडीशन है महामैराथन की। आपको लौट के फिर वापस आना है, मतलब उसको रिवाइज करना है दो बार तीन बार, तब आपके दिमाग में घुसेगा, तब आप एग्जाम में रिप्रोड्यूस कर पाइएगा। आप सिर्फ एक तरफ से सिर्फ इनपुट लिए जा रहे हैं, उसको रिवाइज नहीं कर रहे हैं, तो वो आपका नहीं होगा।
हम्म।
इसलिए ठीक है, आप एक दो घंटे देख सकते हैं क्वेश्चन को, लेकिन 24 घंटे का अगर है तो 24 घंटे में जो लोग नौकरी नहीं कर रहे हैं, 6 से 7 घंटा सोना है, बाकी टाइम सिर्फ पढ़ना है।
हम्म।
रिवाइज कीजिए जो आपने पहले से पढ़ा हुआ है, जो क्वेश्चन नहीं बना है वो कीजिए। T R E one, T R E two के क्वेश्चन को बिल्कुल घोट के पी जाइए उस एरिया को।
हम्म।
मैंने पहले भी बताया था, सफलता के लिए आखिरी यही बता रहा हूँ, T R E one, T R E two में जहां जहां से क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन नहीं उस टॉपिक को पढ़िए, क्योंकि टी आर ई थ्री का भी क्वेश्चन जो है मिलता जुलता उसी टॉपिक से बन के आता है।
हम्म। हम्म।
तो उस टॉपिक पे मास्टरी हासिल कर लीजिए कि उस टॉपिक का कोई क्वेश्चन आए तो मैं नहीं छोड़ूंगा।
जी।
सर एक समस्या है विद्यार्थी के मन में ये चलता है हमेशा से, अगल बगल बात करेंगे या अपने मन में होता है कि मेरा तैयारी अभी फाइनल नहीं है, मेरे से होगा या नहीं होगा, हम यहाँ पे एग्जाम दे रहे हैं तो 20 अंक आ रहा है, 50 अंक आ रहा है, 70 अंक आ रहा है, मेरे साथ ही एग्जाम देने वाला 75 ला रहा है, 100 अंक पार कर जा रहा है, चौसठ अंक ला रहा है, चौरानवे ला रहा है। लेकिन जब रिजल्ट आता है तो उस समय देखा जाता है जो कमजोर विद्यार्थी रहते हैं उनका रिजल्ट हो जाता है, जो टॉपर रहते हैं उनका वहां पे नहीं हो पाता है। बहुत सारा रीजन होगा, आप भी जानते हैं सर, क्या कंडीशन हो जाता है एग्जामिनेशन हॉल?
देखिए टेस्ट सीरीज जो मार्केट में अवेलेबल है, मैंने भी देखा है, बहुत सारे टेस्ट सीरीज ने बहुत टफ क्वेश्चन पूछ दे रहे हैं, कुछ तो यूपीएससी के क्वेश्चन डाल दे रहे हैं।
हम्म।
अगर आप उस टेस्ट सीरीज को करेंगे आपके नंबर कम आएंगे, आप बिना मतलब के हतोत्साहित होंगे।
हम्म।
इस पर एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहता हूँ कि दो बच्चे थे, वो जंगल से जा रहे थे, एक तीन साल का था, एक दस साल का था।
जी। हम्म। हम्म।
तो दस साल वाला गलती से खाई में गिर जाता है और दूर दूर तक कोई नहीं होता है, तो तीन साल वाले बच्चे को रस्सी दिखती है और रस्सी डाल के उसको खींच के बाहर निकाल लेता है।
हम्म। हम्म।
दोनों जब गांव में जाते हैं, ये कहानी सुनाते हैं, कोई भी मानने को तैयार नहीं होता है कि तीन साल के बच्चे के अंदर ऐसी शारीरिक क्षमता है ही नहीं कि दस साल के बच्चे को खींच ले।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक बुजुर्ग बैठे थे, वो बोलते हैं कि ये कर सकता है। तो लोगों ने पूछा कैसे, क्योंकि वहां उसको न करने वाला कोई नहीं था कि तुम नहीं कर सकते हो। तो हमारे दिमाग में पहले से इतना ज्यादा हो चुका है ना कि तुम नहीं कर सकते हो, तुम नहीं कर सकते हो, तुम नहीं कर सकते हो, मान लेते हैं नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
ये मेरे साथ भी हुआ है। दस साल मैंने जो ठोकर खाया जीवन में, यही सुन सुन के किया कि यार BPSC में एसडीएम लाना आसान बात है, वो तो बचपन से उसके पूत के पांव पल्ले में दिख जाते हैं, वही लोग करते होंगे।
हम्म।
ऐसा कुछ नहीं है, जो मेहनत करेगा वो सफल होगा, और दूसरा कोई क्राइटेरिया नहीं है, ऊपर वाला भी तो है, उसके यहाँ उसके यहाँ भी तो न्याय है।
हम्म।
इसलिए मेहनत कीजिए, इधर उधर पे दिमाग नहीं लगाइए, आप अपने पे हौसला रखिए, अपने पे कॉन्फिडेंस रखिए कि मेरा सफलता जो मैंने तैयारी की है सही पढ़ा है, बाकी ऊपर वाले पे छोड़ दीजिए, वो आपका सिलेक्शन कराएंगे।
लास्ट प्रश्न होगा सर, STET वाले के लिए फिर से आवेदन खोल दिया गया है कि STET वाले आवेदन कर सकते हैं, एग्जाम देने के लिए अपना चूज कर सकते हैं, लेकिन BPSC TRE में मौका उन लोगों को नहीं मिला। क्या उन लोगों को अब आत्मसात करके अगस्त की तैयारी में लग जाना चाहिए?
हाँ, उनको अगस्त की तैयारी में लग जाना चाहिए। अगस्त बहुत दूर नहीं है, अगस्त भी आपका चार पांच महीने दूर है, और फिर उसमें अगर अभी आप इन सब चीजों में लगे रहेंगे तब वहाँ फिर समय कम पड़ेगा, फिर लगेगा कि नहीं टीआरई फाइव के लिए लगे, टीआरई सिक्स के लिए लगे, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
जिनको मौका नहीं मिला है वो टीआरई फोर के लिए आज से ही बिल्कुल लिख लें दीवार पे कि टीआरई फोर में टीचर बनना है तो बनना है।
हम्म। हम्म। सर जिनका नाइन टेंथ भी है, इलेवन ट्वेल्थ भी है, इलेवन ट्वेल्थ में थोड़ा सा कम कंपटीशन है, किसी भी सब्जेक्ट में जाते हैं नाइन टेंथ की अपेक्षा, तो क्या केवल नाइन इलेवन ट्वेल्थ की तैयारी कर लेना चाहिए या नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ दोनों बैलेंस करके चलना चाहिए? जिनका अंतिम अटेम्प्ट है या जो दो बार से छट रहे हैं उन लोग।
देखिए सबका अलग अलग अटेम्प्ट काउंट होना है। एक तो पहले कंफ्यूजन ये क्लियर कर लीजिए कि नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का ऐसा नहीं है कि आपको एक अटेम्प्ट है, वहां भी तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है, ठीक है।
जी। जी। हम्म।
तो पहले एक एग्जाम को फोकस कीजिए, जैसे आप इलेवन ट्वेल्थ पे कंपटीशन कम है तो आप वहां फोकस कीजिए।
हम्म। हम्म।
इस बार एक को एग्जाम को टारगेट करके चलिए। अक्सर क्या होता है, दो नाव पे पैर रखने पे ना यहाँ के होते हैं ना वहां के होते हैं।
जी।
किसी एक एग्जाम में जिसमें आप ज्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं उसकी तैयारी कीजिए, उसको दीजिए।
हम्म।
नहीं होता है तो अगले वाले में आप दूसरे में ट्राई कीजिएगा।
हम्म।
जो भी व्यूअर देख रहे थे, मेरा मकसद है कि कम से कम आप अच्छा कर लें, आप रिजल्ट तक पहुंच जाएं, आप रिजल्ट ले लें, इसीलिए मैं इस प्रकार का वीडियो बना रहा हूं। वैसे विद्यार्थी सात से आठ घंटा में कोई भी एक सब्जेक्ट यदि आप एनसीईआरटी ही लेते हैं तो उसको रिवीजन कर सकते हैं, जरूर रिवीजन करें। यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद।